हेलो गाइस, मैं हूं parmeshwaripaikra। Welcome to my YouTube channel Paikra LLB में आपका स्वागत है। प्लीज़ मेरे वीडियो को देखने से पहले एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। आइए हम चर्चा करते हैं भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 303 के बारे में। धारा 303 में यह बताया गया है कि आजीवन सिद्ध दोष द्वारा हत्या के लिए दंड, अर्थात आजीवन कारावास के दंडादेश के अधीन रहते हुए कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति की हत्या करता है तो उसे मृत्यु दंड से दंडित किया जाएगा। या पैरोल पर रहता है, पैरोल अर्थात जेल से कोई बंदी थो, थोड़े दिन के लिए आ, छुट्टी ली जाती है, उस स्थिति में किसी व्यक्ति की हत्या कारित करता है तो उसे मृत्यु दंड से दंडित किया जाएगा। यह धारा सन उन्नीस सौ तिरासी तक मान्य थी, अर्थात आजीवन कारावास के दंडादेश के अधीन रहते हुए यदि कोई व्यक्ति हत्या कारित करता है तो उसे मृत्युदंड के मृत्युदंड से दंडित किए जाना किए जाने के अलावा कोई अन्य प्रावधान नहीं था। यह उन्नीस सौ तिरासी तक चला, परंतु सन उन्नीस सौ तिरासी में मिट्ठू बनाम पंजाब राज्य के मामले में यह अभिनिर्धारित किया गया कि धारा 303 के प्रावधान की वैधानिकता को इस आधार पर चुनौती दी गई कि उक्त धारा के उपबंध संविधान के अनुच्छेद 14 एवं 21 से विसंगत थे। संविधान के अनुच्छेद 14 अर्थात विधि के समक्ष समता एवं 21 प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की संरक्षण से विसंगत थे। इसलिए माननीय उच्चतम न्यायालय की पांच न्यायाधीशों की खंडपीठ ने, जिसकी अध्यक्षता तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश बी वाई चंद्रचूड़ कर रहे थे, इस वाद में भी निश्चित किया कि धारा 303 असंवैधानिक थी, क्योंकि इसके अंतर्गत मृत्युदंड दिया जाना अनिवार्य रखा गया था। इसके अलावा मृत्युदंड से दंडनीय अन्य अपराधों के लिए आजीवन कारावास के दंड के प्रावधान थे। इस निर्णय के बाद सभी प्रकार की हत्याएं, चाहे वे आजीवन कारावास की दंड ही क्यों न भोग रहे हो, चाहे अभियुक्त द्वारा ही हत्या क्यों न की गई हो, सभी को भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तीन सौ दो के अंतर्गत दंडनीय माना गया है। इस संदर्भ में दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 235(2 के अंतर्गत अभियुक्त को सुने जाने का अधिकार है, परंतु भारत परंतु भारतीय दंड संहिता की धारा 303 केवल एकल मृत्यु दंड के प्रावधान होने के कारण दंड प्रक्रिया संहिता 235(2 के प्रावधान निरर्थक हो जाते हैं, क्योंकि धारा 303 के अधीन माननीय न्यायाधीश को कोई विवेक शक्ति प्रदान नहीं की गई है। इसलिए माननीय उच्चतम न्यायालय ने धारा 303 को असंवैधानिक एवं शून्य घोषित कर दिया है और इस धारा से दंडनीय अपराधी को धारा 302 के अंतर्गत माना जाएगा।